हे गाइस welcome और welcome back to my YouTube channel. तो कुछ मैंने प्रोडक्ट्स मीशो से ऑर्डर किए थे जो फाइनली आ गए हैं। तो सबसे पहले ये माइक्रोफाइबर फेदर डस्टर आया है। ये बेंडेबल है, एक्सटेंडेबल है। जब मैंने इसको ओपन किया तो ये बेंड नहीं हो रहा था, लेकिन हाँ इसकी जो लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा है और इसका प्राइस वन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ है। आफ्टर डिस्काउंट आपको ये वन फिफ्टी फोर रुपीज़ का पड़ेगा। इसका मटेरियल स्टेनलेस स्टील का है। ये काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है और यूजुअली होता है कि हम जैसे हमारे फ़ैन वगैरह ऊंचाई में होते हैं तो हम उन्हें सफाई साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो ये फ़ैन वगैरह साफ़ करने के लिए या काफ़ी जो ऊंचाई पे है तो जाला वाला साफ़ करने के लिए भी यूज़फुल है। तो स्पेशली मैंने ये फ़ैन साफ़ करने के लिए मंगाया है, लेकिन क्योंकि ये बेंड नहीं हो रहा था तो मैं इसको रिटर्न कर दूँगी। और बाकी इसकी लेंथ काफ़ी अच्छी है और आप यहाँ पे जैसे आपका कहीं पे ऊंचाई में आपके जाले वगैरह होते तो आप वो भी इससे ईज़िली साफ़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने ये पूजा थाली मंगाई है। इसकी ये मेटल का है और स्पेशली मैंने ये पूजा के लिए मंगाया था, लेकिन जब मैंने इसकी क्वालिटी देखी तो मुझे लगा कि पूजा में इसका यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि पीछे जो कील वगैरह लगी हुई थी वो लोहे की थी और आगे की तरफ दो छोटे छोटे कटोरियाँ सी दी गई हैं, बाउल से दिए गए हैं और एक दिया के लिए स्पेस दिया गया है। देखने में तो काफ़ी सुंदर है, लेकिन पूजा के लिए मैं इसको यूज़ नहीं करूँगी, डेकोरेशन के लिए यूज़ करूँगी। इसका प्राइस दो सौ चौदह रुपीज़ है और डिस्काउंट के बाद आपको ये वन नाइन्टी फोर रुपीज़ का पड़ेगा। नेक्स्ट इसके बाद मैंने ये आर्टिफिशियल हैंगिंग फ्लावर्स मंगाए हैं। ये बारह का पैक है और इनका मटेरियल है वो पॉलिएस्टर का है। काफ़ी अच्छे हैं, लुक वाइज काफ़ी अच्छे हैं और आपने देखा होगा हर जगह वीडियोस में काफ़ी वायरल हो रहे हैं, तो मैंने भी ये मंगाए हैं। लुक वाइज काफ़ी अच्छे हैं और इनका price three sixty two rupees है। डिस्काउंट के आप, बाद आपको ये थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़ का मिलेगा। नेक्स्ट इसके बाद मैंने ग्रीन ग्रो बैग मंगाए हैं। ये दस का पैक है और इससे पहले ही मैंने इस तरह के बैग मंगाए थे बैंगन के पौधे लगाने के लिए, तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे। काफ़ी अभी तक मेरे चल रहे हैं, लगभग तीन चार साल हो गए हैं, तो क्वालिटी इनकी काफ़ी अच्छी है। तो मैंने ये दस का पैक और मंगाया है। इनका price three forty eight rupees है। डिस्काउंट के बाद आपको ये थ्री ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का पड़ेगा। और इस तरह ये सारे जो भी प्रोडक्ट्स मैंने मंगाए हैं सबकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, तो आप डेफिनेटली इन सारे प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching.